नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल टेक्नो HK bhai में। और गाइज अभी हम बात करेंगे Safemoon से जुड़ी हुई जो बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, इसके वर्जन टू के लॉन्च की डेट भी अब आ चुकी है, तो उसके बारे में हम गाइज बात करेंगे। और गाइज ये अपडेट बेहद ही इंपॉर्टेंट है Safemoon के लिए। और गाइज इस दिन आपको बहुत अच्छा खासा पंप भी ज़रूर देखने को मिलेगा। और गाइज अगर देखे होंगे मार्केट पूरे क्रैश चल रहा था, बिटकॉइन भी डाउन चल रहा था, लेकिन Safemoon में अच्छा खासा हमें डिप देखने को नहीं मिला, स्टेबल था अपने जो एक पॉइंट पर मूव कर रहा था। और अभी भी यार इसकी बात करें तो three point one five percent यहाँ पे अप चल रहा है। और गाइस इसका प्राइस अभी zero point three time zero two three one two I N R में इसका अभी प्राइस चल रहा है। और गाइस इसकी रैंकिंग दो सौ आठ हो चुकी है और यहाँ पे इसकी वॉच लिस्ट बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। सोलह लाख सत्तानवे हज़ार से ज़्यादा लोगों ने इसे अपने वॉच लिस्ट में ऐड भी कर चुके हैं। और इसकी ट्रेडिंग वॉल्यूम में भी यहाँ से तीन परसेंट से ज़्यादा यहाँ पे इंक्रीमेंट हमें देखने को मिल रहा है। और गाइस आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आप Safemoon से जुड़ी हुई अपडेट चाहते हैं तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मेरे जितने व्यूअर्स हैं देख लेते हैं न्यूज़ को, लेकिन उन्हें सर्च करना पड़ता है। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको सर्च नहीं करना होगा, कोई भी अपडेट आती है तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा, आप वहां से बहुत आसानी से देख सकते हैं। तो गाइज आप इसलिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं रेगुलर Safemoon से जुड़ी हुई अपडेट आपको प्रोवाइड कराता रहता हूं। तो गाइज उम्मीद करता हूं अब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर लिए होंगे। चलिए अब हम अपडेट के बारे में बात करते हैं। तो गाइज हमें जिस समय का इंतज़ार था वह समय आ चुका है और काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि वर्जन टू कब आएगा। तो गाइज इसका रिप्लाई Safemoon ने दे दिया है और इसका डायरेक्टली नहीं लेकिन इनडायरेक्टली आपको बता चुके हैं, लेकिन जो लोग समझ सकते हैं उसे समझ सकते हैं कि वर्जन टू कब आने वाला। अगर आप अभी तक उस ट्वीट के बारे में नहीं समझे हैं तो आपको इस वीडियो में बता दूंगा कि वर्जन टू कब आने वाला है। उसके पहले हम गाइज कुछ हम अपडेट्स जो निकल के आ रही हैं, कुछ न्यूज़ निकल के आ रहे हैं, उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। और गाइज यह अपडेट इसकी टीम से जुड़ी हुई है और इस टीम में क्या चल रहा है उसके बारे में हम बात करेंगे। और गाइज Safemoon वर्जन फर्स्ट से ही बहुत तेज़ी से अपने प्रोजेक्ट पर काम कर रहा है और इसमें थॉमस का बहुत बड़ा रोल है, इसलिए Safemoon की टीम बहुत तेज़ी से स्ट्रॉन्ग हो रही है और यह प्रोजेक्ट एंड फ्यूचर को लेकर बहुत ही ज़्यादा क्यूरियस है। इस वजह से Safemoon वर्जन फर्स्ट से वर्जन टू पर भी आ चुके हैं और कुछ दिनों या महीनों के बाद वर्जन टू भी आ जाएगा, इसके बारे में हम अभी चर्चा करेंगे। और गाइस इसी को देखने के बाद Safemoon के सीईओ जोहन करोनी खुद टीम का धन्यवाद देना नहीं भूले हैं। ये तो हो गई इसके टीम के बारे में। गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं जो अपडेट निकल के आ रही है कि कब वर्जन टू आने वाला है।
तो गाइज वर्जन टू SafeMoon खुद एक बार अपना एक ट्वीट किया था, उसमें पूछा था कि when version two, और गाइज कल की उनका एक फिर से ट्वीट आया है और उसी ट्वीट का रिप्लाई देते हुए उन्होंने एक इमोजी डाला है उन्होंने क्रिसमस का, फिर वर्जन टू का। और गाइज इससे अगर आप समझ सकते हो तो उसमें साफ-साफ दिख रहा है कि गाइज जो वर्जन टू है वह क्रिसमस डे के दिन या उसके पहले ही ज़रूर आ सकता है, क्योंकि आप इस इमोजी को आप देखोगे तो आपको पता चलेगा यहाँ क्रिसमस ट्री है, इसके बाद वी है, यहाँ पर वी का साइन है, वर्जन टू लिखा गया है। और इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो SafeMoon का वर्जन टू है क्रिसमस डे के आसपास या उसी दिन ज़रूर आ सकता है। तो गाइस ये अपडेट बहुत बड़ी है SafeMoon को लेकर और इनकी टीम बहुत ही अच्छे से वर्क कर रही है। काफ़ी जो इनके टीम मेंबर्स हैं एक साथ अट्रैक्ट हैं, एक साथ जुड़ कर काम कर रहे हैं। तो गाइस SafeMoon में बहुत ही अच्छी टीम है और आगे चल के इसमें बहुत अच्छा खासा ग्रो देखने को मिलेगा। और गाइज काफ़ी इम्पोर्टेंट है सवाल है, बहुत लोग पूछ रहे थे कि when version two, तो गाइज इसका डायरेक्टली इन्होंने आंसर नहीं दिया है, लेकिन इसको जवाब में ज़रूर यहाँ पर मेंशन कर दिए हैं। जो लोग समझ सकते हैं इससे समझ सकते हैं कि यह क्रिसमस डे उसके पहले ही वर्जन टू ज़रूर आ सकता है। तो गाइज यह रही SafeMoon से जुड़ी हुई आज की अपडेट। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आए हो।